नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको ba 2nd year के 4th semester में आपका जो सब्जेक्ट है physical education यानी कि शारीरिक शिक्षा, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। और जितने भी स्टूडेंट ba 2nd year के अंदर है, जिनका 4th semester के एग्जाम चल रहा है या फिर 4th semester के एग्जाम होने वाला है, वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर उनको किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए, ताकि आपके कमेंट के अनुसार मैं आपको क्वेश्चन पेपर दे सकूं। तो दोस्तों आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बताऊंगा। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, खेल मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो खेल मनोविज्ञान है, यहाँ पे आपको खेल मनोविज्ञान को परिभाषित करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, विकास को परिभाषित कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो विकास है, यहाँ पे आपको विकास की परिभाषा लिखना है, यानी कि विकास को परिभाषित करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, किशोरावस्था की प्रमुख विशेषताएं बताइए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो किशोरावस्था होता है, यहाँ पे आपको किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम को परिभाषित कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो अधिगम होता है, यहाँ पे आपको अधिगम को परिभाषित करना है, यानी कि अधिगम की परिभाषा लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यक्तित्व की परिभाषा दीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो व्यक्तित्व है, यहाँ पे आपको व्यक्तित्व की परिभाषा देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोरंजक का शारीरिक शिक्षा से क्या संबंध है। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो मनोरंजक है उसका शारीरिक शिक्षा से क्या संबंध है, यहाँ पे आपको बताना है कि मनोरंजक का शारीरिक शिक्षा से क्या संबंध है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, शतरंज का उल्लेख कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो शतरंज है, यहाँ पे आपको शतरंज का उल्लेख करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, गुल्ली डंडा खेल का उल्लेख कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो गोली डंडा खेल है, यहाँ पे आपको गोली डंडा खेल का उल्लेख करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, एक्स्ट्रा म्यूरलस तथा इंट्रा म्यूरलस के अर्थ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो एक्स्ट्रा म्यूरलस तथा जो इंट्रा म्यूरल है, यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा म्यूरलस तथा इंट्रा म्यूरल के अर्थ पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। यानी कि जो एक्स्ट्रा म्यूरलस होता है इसका मतलब क्या होता है और जो इंट्रा म्यूरल होता है इसका मतलब क्या होता है, इसका क्या अर्थ होता है, यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा म्यूरलस तथा इंट्रा म्यूरल के अर्थ पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, खेलों में आक्रामकता से आप क्या समझते हैं। दसवां क्वेश्चन कर रहा है कि जो आक्रामकता है, यहाँ पे आपको बताना है कि खेलों में आक्रामकता क्या होता है और खेलों में आक्रामकता से आप क्या समझते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपके ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम में पठार से आप क्या समझते हैं।
ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अधिगम है, अधिगम में पठार क्या होता है। यहाँ पे आपको अधिगम में पठार के बारे में बताना है कि अधिगम में पठार क्या होता है और अधिगम में पठार से आप क्या समझते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न का बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वृद्धि को परिभाषित कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो वृद्धि होता है, यहाँ पे आपको वृद्धि को परिभाषित करना है, यानी कि वृद्धि की परिभाषा लिखना है। तो ये टोटल आपके बारह क्वेश्चन होंगे जो आपसे अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछेंगे। अब आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाती है, यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, शारीरिक शिक्षा तथा मनोविज्ञान में क्या संबंध है। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो शारीरिक शिक्षा तथा मनोविज्ञान होता है, यहाँ पे आपको बताना है कि शारीरिक शिक्षा तथा मनोविज्ञान में क्या संबंध है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिवृद्धि और विकास में क्या अंतर है, स्पष्ट कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो अभिवृद्धि और विकास है, अभिवृद्धि और विकास में क्या अंतर है, यहाँ पे आपको अभिवृद्धि और विकास में अंतर स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, शैशवावस्था की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो शैशवावस्था होता है, यहाँ पे आपको शैशवावस्था की प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताना है और प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, विकास के सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो विकास का सिद्धांत है, यहाँ पे आपको विकास के सिद्धांतों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम के अंतर्दृष्टि सिद्धांत का संक्षेप में वर्णन कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि अधिगम का जो अंतर्दृष्टि सिद्धांत है, यहाँ पे आपको अधिगम के अंतर्दृष्टि सिद्धांत का संक्षेप में वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, सीखने के नियमों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि सीखने के जो नियम है, यहाँ पे आपको सीखने के नियमों का संक्षेप में वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम स्थानांतरण के विभिन्न प्रकारों की व्याख्या कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो अधिगम स्थानांतरण है, यहाँ पे आपको अधिगम स्थानांतरण के विभिन्न प्रकारों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यक्तित्व के मनोवैज्ञानिक प्रकार की व्याख्या कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो व्यक्तित्व के मनोवैज्ञानिक प्रकार है, यहाँ पे आपको व्यक्तित्व के मनोवैज्ञानिक प्रकार की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यक्तित्व तथा खेल प्रदर्शन पर एक लेख लिखिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो व्यक्तित्व है तथा जो खेल प्रदर्शन है, यहाँ पे आपको व्यक्तित्व तथा खेल प्रदर्शन पर एक लेख लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरणा के प्रकारों का वर्णन कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो अभिप्रेरणा होता है, यहाँ पे आपको अभिप्रेरणा के प्रकारों का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, चिंता के छह प्रमुख प्रकार कौन कौन से हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो चिंता होता है, यहाँ पे आपको चिंता के छह प्रमुख प्रकारों के बारे में बताना है कि चिंता के कौन कौन से प्रमुख छह प्रकार होते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, तनाव से आप क्या समझते हैं। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि तनाव से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको तनाव के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, खेल का क्या अर्थ है तथा इसकी परिभाषा दीजिए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि खेल का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको सबसे पहले खेल का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको खेल की परिभाषा देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, खेलों के प्रकारों की विवेचना कीजिए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो खेल होता है, खेल कितने प्रकार का होता है, यहाँ पे आपको खेलों के प्रकारों की विवेचना करना है।
अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, शारीरिक शिक्षा में मनोरंजन का उद्देश्य बताइए। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो शारीरिक शिक्षा होता है, यहाँ पे आपको शारीरिक शिक्षा में मनोरंजन का उद्देश्य बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न का सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रतियोगिता का संचालन क्या है, संक्षेप में बतलाइए। सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो प्रतियोगिता होता है, यहाँ पे आपको प्रतियोगिता के संचालन के बारे में बताना है कि प्रतियोगिता का संचालन क्या होता है, इसको आपको संक्षेप में समझाना है। तो ये टोटल आपके सोलह क्वेश्चन होंगे जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, खेल मनोविज्ञान का क्या अर्थ है, खेल मनोविज्ञान के विषय क्षेत्र तथा महत्व के बारे में समझाइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि जो खेल मनोविज्ञान है, यहाँ पे आपको सबसे पहले खेल मनोविज्ञान का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको खेल मनोविज्ञान के विषय क्षेत्र के बारे में बताना है और इसके महत्व के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, थार्नडाइक के सीखने के सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो थार्नडाइक है, यहाँ पे आपको थार्नडाइक के सीखने के सिद्धांत की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरणा की प्रकृति क्या है, अभिप्रेरणा को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि अभिप्रेरणा की प्रकृति क्या है, यहाँ पे आपको सबसे पहले अभिप्रेरणा की प्रकृति बताना है, उसके बाद आगे आपको अभिप्रेरणा को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, खेल कूद में बर्ताव, जुझारूपन तथा चिंता को किस प्रकार उपयोग में लाते हैं, सविस्तार वर्णन कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि खेल कूद में जो बर्ताव होता है, जुझारूपन होता है और जो चिंता होता है, इसको किस प्रकार उपयोग में लाते हैं। यहाँ पे आपको खेल कूद में बर्ताव, जुझारूपन, चिंता, इसको क्या करना है, सविस्तार बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, खेल का क्या अर्थ है तथा इसकी परिभाषा दीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि खेल का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको सबसे पहले खेल का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको इसकी परिभाषा देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोरंजन के अर्थ, परिभाषा, लक्ष्य, उद्देश्य, विशेषताओं तथा प्रकारों को संक्षेप में बतलाइए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो मनोरंजन है, यहाँ पे आपको सबसे पहले मनोरंजन का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको परिभाषा बताना है, लक्ष्य बताना है, उद्देश्य बताना है, विशेषता बताना है तथा उसके प्रकारों को संक्षेप में बतलाना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोरंजन प्रदान करने वाले संस्थाओं या अभिकरणों की विवेचना कीजिए। सातवां क्वेश्चन कर रहा है कि जो मनोरंजन प्रदान करने वाले संस्था है, यहाँ पे आपको सबसे पहले मनोरंजन प्रदान करने वाले संस्थाओं के बारे में बताना है या फिर उसके अभिकरणों की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत के प्रमुख परंपरागत खेल क्या है, परंपरागत खेलों से व्यक्तित्व विकास में किस तरह लाभ मिलता है। आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो भारत के प्रमुख परंपरागत खेल है, यहाँ पे आपको सबसे पहले भारत के प्रमुख परंपरागत खेलों के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको परंपरागत खेलों से होने वाले व्यक्तित्व विकास के बारे में बताना है, यानी कि जो परंपरागत खेल होता है उससे व्यक्तित्व विकास में किस तरह लाभ मिलता है इसके बारे में आपको बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, एक्स्ट्रा म्यूरलस तथा इंट्रा म्यूरलस प्रतियोगिताओं के महत्व पर प्रकाश डालिए। नवा क्वेश्चन कर रहा है जो एक्स्ट्रा म्यूरलस होता है तथा जो इंट्रा म्यूरलस होता है, ये प्रतियोगिता का जो महत्व है इसके बारे में आपको बताना है। यानी कि एक्स्ट्रा म्यूरलस प्रतियोगिता का क्या महत्व है और इंट्रा म्यूरलस प्रतियोगिता क्या महत्व है, इन दोनों के महत्व पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाती है, यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, अंतर विद्यालयी खेल प्रतियोगिताओं के लाभ तथा आयोजन की विवेचना कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो अंतर विद्यालयी खेल प्रतियोगिता होता है उसके लाभ बताना है और उसके आयोजन की विवेचना करना है। तो ये टोटल आपके दस क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को वहीं पर स्किप करता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर आपको किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।